चली ब्रेक लेते हैं अपने नॉर्मल बोरिंग रूटीन और अनलीश करते हैं अपने अंदर के एक हिडन आर्टिस्ट को तो क्रियेट एंड कस्टमाइज अ मास्टर पीस जो की एक पॉपिलर होम टेकॉल प्रोडक्ट भी है और यह सब हम कर सकते हैं इन हार्ली फाइव मिनिट्स Hey Angels, It's great to see you on my channel today और join कीजे मुझे इस unforgettable beautiful journey पे जहां पे आज के विलोग में मैं बताने जारी हूँ एक बहुत ही amazing art that is fluid art Fluid art एक fun technique है जहां पे हम paints को यूज करते हैं to create an amazing abstract painting वो भी बिना ब्रश को यूज की है यह painting एसे नजर आते हैं जैसे कि आप किसी भी art gallery में जाऊ वहां की जो एक painting होती है एक जो kind of fluid technique होती है यह वही art है आप सोच रहे होंगे कि यह technique बहुत difficult है पर जो art का form या जो technique में जहां पर हम पेंट करेंगे एक canvas board के ऊपर यूज करेंगे एक canvas board के ऊपर by using certain basic techniques यहां पर हम पोर कर सकते हैं हम sprinkle कर सकते हैं यहां पर creativity को कोई limit नहीं है जो के आपके घर को लुक देगा stylish, elegant, luxurious and classy so in case if you guys are new out over here today do consider my vlogs and subscribe to my channel and hit that notification bell icon so that as soon as any of my videos are published you will get notified and आप मेरी एक भी वीडियो को miss नहीं करेंगे so without any further delay let's dive into it मैंने Amazon से purchase किये है कुछ amazing kits जो की है यह एक Camblin का fluid art kit यह है एक sunset का क्यों इस particular kit में आता है canvas board जो की 20 by 20 cm है one in number fluid acrylic bottles है जो की 25 ml each है और ऐसे 4 shades है और एक एपरन आ जाता है so यह आ जाता है इस kit में और यह kit approximately 250 रूपीज का है जो दूसरा kit मैंने लाया है वो है aqua की shades again यह Camlin का ही है fluid art kit है इसमें भी same products है जो मैंने थोड़े देर पहले बताये थे एक और एक shade आता है जो की है monochrome shade by the way यह जो shade है यह थोड़ा सा tricky shade है इसमें black, gold, white and silver shades आते हैं so in case अगर आप्लाइक करें हो इस particular shade को purchase करने के लिए ध्यान रखे कि उसमें जो black color है वो थोड़े कम amount में use कीजे जो black color है वो सारे ही colors में बहुत ही heavy color है वो easily जो भी color हो उसको overcome कर लेता है उनकी जो actual colors है जैसे की gold हो गया white हो गया, silver हो गया उन्हें उभर नहीं देता इसलिए अगर आप black color यूज करने वाले हो जो की थोड़ा tricky है तो just be a little careful आज के अपनी वीडियो में मैं आपको दो टेकनिक्स बताने वाली हूँ pouring की चलिए शुरू करते हैं हमारे 5 minutes के art and craft में and let's create a masterpiece यह जो किट है इसके back side पे भी वह जितनी भी मैं आपको टेकनिक्स बताऊंगी उसके भी कुछ इंस्रक्शन्स दिये गया है however जो में टेकनिक्स जो में पैटन्स आपको बताने वाली हूँ वो थोड़े से different होंगे जो भी कोई आपको design या pattern follow करना है वो आपकी wish है तो मैंने ये जो दोनों किट्स है उन्हें unbox कर दिया है ये वाला जो है वो है sunset shade का and this one is aqua shade मेरे पास एक extra white shade बचा था तो इस shade को मैं यूज कर लोंगी probably I think मैं उसे sunset में यूज कर लोंगी सबसे पहले मैं अपना workstation रड़ी कर देती हूँ in the sense ऐसा अपना location जहां पर actually मैं इस art form को create काऊंगी सो मैंने लिये है कुछ पुराने newspapers में पुरा newspapers यहां पर पिछा दूँगी उसके बाद आप या तो paper cups ले सकते हैं या तो ऐसा कोई भी box ले सकते हैं खाली box जस नीचे रखने के लिए ताकि इसके ऊपर हम अपने canvas को रख सके तो यह रहा मेरा canvas थोड़े height पर जब भी इसके पर शुमार पर वादयर सकते हैं रहा मेरा प्रिंग अःति टोर तो पर टेकनिक आपने सराऑर तौोडर मेरा टीक में पाने प्लब्लों मैं तो यह है उसके सिरह मेरा में बढ़ी के तोटलने नीए च्छल दूई यह तो एंग इस साइड göster को आ एंड से एकर थोड़ करने क अब इसे धीरे से पोर करना स्टार्ट कर दोंगी अब मैं यूस करूंगी टॉकोईस अब यूस करूंगी वाइच अब ब्लू मैं ट्राइ करूंगी कि थोड़ा सा वाइड बीच में यूस कर लूँ ताकि थोड़ा सा एक डिफ्रेंसियेशन बन जाए सारे कलर्स में क्योंकि जितने भी कलर्स एक्वा शेड में हैं यह काफी एक दूसरे से मेल खाते हैं पूरी की पूरी बॉटल यह खाली कर देनी है क्योंकि यह जो 25 ml जो इनो ने दिया हुआ है इच बॉटल में यह पूरे कैनमस के लिए काफी होने वाला है बहुत ही ब्यूटिफुल रिंग्स बन रही है जैसे कि आपको नजर आ रहा होगा यह रहा बहुत ही ब्यूटिफुल अमेज़िफुल अमेज़िफुल आती है अमेज़िफुल लग रहा है जस्केनट वेट तु सी कि यह फ्लुट आर्ट अब कैसे आने वाला है तो ठीक है चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं रिंग पोर टेक्निक के लिए जस्ट टेक दे कैनवास और जो पॉइंटेड वाला जो फॉर्म है उसे आगे रखिये और रिंग फॉर्म में इसे पोर करना स्टार्ट कर दीजे अमेज़िंग रिंग आ रहे हैं और सारे कलर्स के तो जितना भी 25 ml था इच बॉटल में ने मैंने यह पूरा का पूरा यूस कर लिया है अब बस इससे उठाना है और इसे हलकी हातों से हर जगा इसे मोडना स्टार्ट कर देना है अब थोड़ा थोड़ा कलर नीचे ड्रिप भी होने लगेगा तो अब थोड़ा सा एक्स्ट्रा ले ले नौट एट ओल इन इशू बड़ कलर कम नहीं होना चाहिए अदरवाइस जो टोटल आठ पीस है यह एपसलूट वेस्ट चला जाएगा क्योंकि कैनवास को कलर करने के लिए इतने कलर का अमाउंट बहुत ज़रूरी है ओके सो अर्मूस्ट थ्री साइड्स कवर हो चुके हैं अब वक्त है लास्ट साइड का भी सो यह रहा हमारा फर्स्ट आर्ट पीस और फ्लूइड आर्ट रेड़ी मैंने ग्लाव का इस्तमाल नहीं किया है विकर सम्हों में कम्फर्टेबल नहीं होती हो ग्लाव यूज करने के लिए हवेवर अगर आपको अपने हाथ गंदे नहीं करने है यूज के डेफिनिटल यूज ग्लव्स चलिए अब स्टार्ट करते है हमारे दूसरे शेड से जो की है हमारा संसेट शेड अब जो मैं आप तो पोर टेक्नीक जो बताने जारी हूं उस पोर टेक्नीक का नाम है ग्लास फिलिप टेक्नीक बाइ यूज इस पेपर का बाइद वे यह जो टेक्नीक है यह थोड़ से टुकी है हावेवर विट लिटल प्रैक्टिस डेफिनिटल यह भी आप इजीली कर पाएंगे अब में शोई टेक्नीक जैसे कि मैंने कहा यह एक एक्ट्रा शेड मेरे पास अल्रेडी था यह है मेटलिक सिल्वर मैं इसे यूस करने वाली हूं अब मैं जो एक्ट्रा शेड से वो यूस करूंगी वो है पर्पल और यह है ब्रिलियंट पॉपल जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में पोर किया था वैसी पोर करने स्टार्ट कर देते है इस बार ट्राइ करती हूं गलव्स यूस करने का इस प्रोसेस को करने के लिए मैंने इस कप का एक पॉइंट एज नहीं बनाया है क्योंकि मुझे वह जरूरी नहीं लग रहा जैसे कि मैंने कहां यह एक ग्लास फ्लिप टेकनीक है जितना इसका सर्फेस एजिया क्लोस्ट होगा उतना जात अच्छा होगा अब देखते हैं कि मेटालिक सिल्वर डालले के बद क्या होता है कि मेटालिक सिल्वर जादा नहीं है तो ठीक है जितना है मैं उसे कम से कम यूज कर लोंगी अच्छा लग रहा है अच्छा लग रहा है बाकी शेड्स में यह काफी उठकर आ रहा है कलर सब्सक्राइब फिरसे में एंटायर जो कंटेंट है बॉटल का यह 25 ml मैं एंटायर कंटेंट में यूज करने वाली हूँ आपको जिस किसी भी कॉंबिनेशन में यूज करना है आप उस कॉंबिनेशन में यूज कर सकते हैं प्राइ कि एसे रिंग फॉर्म हो कि कि इतने रिंग आपको क्लियर ली नजर आएंगे उतना ही अच्छा आपका फ्लुएड आर्ट एक मास्टर पीस नजर आएगा और आप कलर्स सीदा सीदा बॉटल से एंटी आउट कर सकते हैं और जो कैंवास में जैसे हम उन्हें पोर करते हैं उस टेक्नीक की हेल्प से आप और भी बहुत सारे पैटन्स बना सकते हैं यह रहे हमारे सारे कलर्स एंड में मैं जो बचा कुछा दो सिल्व मेटलिक शेड था वो भी मैंने डाल दिया है लेट सी अब इसका कैसे आर्ट फॉर्म होता है अब मैं अपना गलवस उतार दूंगी यह इस टेक्निक में अगर थोड़ी सी भी चूख हो गई तो एंटायर कलर आपका वेस्ट हो सकता है और आपका आर्ट फॉर्म रेडी नहीं हो पायागा ओके सो अब इसे बस हात में लेना है कैनवास को इसके ऊपर उल्टा कर देना है इसे उलट देना है ज़सी हाओ ओके अब जैसे हमने पोस्ट में किया था लेट मी वेर माइग लावस यह उलट तो सही से गया है अब बस इसे अच्छी तरीके से हमें इसे प्रेड आउट कर देना है जहाँ पर कम है वहाँ पर मैं फटा फट उसे में शीड्स ले आ जाओंगी पर लेट कर लोग वे झाओंगी नुप। लेट कर देना हमें लोग रवास्ट कर लूट कर लूट कर लोगा लूट कर लोगांगी तरीक से प्रेड वेर में लुट्याए वाटंग्ड लूट टीए ready hey angels finally 24 hours and the fluid are absolutely dry and this is how it's looking right now I am very satisfied with this fluid art this blue is especially my daughter so maybe like let's see probably I will gift her I will put it in my home decor so definitely there will be any space in my living room or bedroom only one thing I forgot to do is use varnish spray so by the way if you get it definitely use it it helps me for fluid art I forgot to order it somehow it just skipped my mind but definitely if you are doing fluid art then do have varnish spray with you the spray you have to use it at the end when your fluid art dry out then I hope you like my vlog do let me know by hitting like share and comment and in case if you are new to my channel check out all my videos and subscribe to it on my channel you will find no limit for art and creativity and unlimited information when it comes to home decor and improvement ideas so fir milne tar take care